DekhBinaBreak।
Download Tak App.
संसद के शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन लोकसभा में प्रश्नकाल के दौरान यूपी के अमरोहा से BSP सांसद Danish Ali ने पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोगों की हाई कोर्ट बेंच की लंबी और पुरानी मांग को सदन में उठाया। उन्होंने कहा कि न्याय के लिए पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोगों को बहुत दूर तक सफर करना पड़ता है, उनका वक्त और पैसा दोनों ही बर्बाद होता है। क्या सरकार इस बारे में कुछ सोच रही है?
इस देश की जो गरीब जनता है उसको न्याय मिलने का एकमात्र स्थान जब सब जगह से निराश हो जाता है तो वो न्यायालय होता है। जो माननीय मंत्री जी ने यहाँ जवाब दिया है, अकेले उत्तर प्रदेश में पिछहत्तर लाख से ज्यादा केसेस कोर्ट में पेंडिंग हैं। मैं ये पूछना चाहूंगा, माननीय मंत्री जी ने जवाब में कहा भी है कि इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, लेकिन उसका कुछ हिस्सा केंद्र सरकार देती है, कुछ हिस्सा प्रदेश सरकार देती है, कुछ किया बढ़ोतरी भी की है दो हज़ार तेरह चौदह चौदह के चौदह पंद्रह के बजट में। लेकिन क्या आने वाले कुछ वर्षों में हम देख पाएंगे कि ये पिछहत्तर लाख जो केस पेंडिंग हैं, ये कोई टाइम बाउंड कोई ऐसा हो सकता है कि कितना मिनिमम केसेस जो हैं, मैक्सिमम केसेस कोर्ट्स में रह जाएं? और दूसरा इसी के साथ मेरा सवाल जो है कि न्याय सस्ता मिले, ये सरकार की प्राथमिकता है। और सरकार की पार्टी जब चुनाव में थी पिछले बीस साल से लगातार ये मांग करती रही कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अंदर सहारनपुर से चलकर के, मेरठ से चल के हाई कोर्ट का न्याय लेने के लिए व्यक्ति को, इंसान को आठ सौ किलोमीटर का सफर तय करना पड़ता है। जब आप छोटे छोटे राज्य एक दिन में बना सकते हैं, मैं मैं वही सवाल पूछ रहा हूं कि क्या पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अंदर हाई कोर्ट की बेंच मेरठ मंडल या मुरादाबाद मंडल में, जो काफी अरसे से जनता का आंदोलन, एडवोकेट्स का आंदोलन वहां चल रहा है, क्या उस पर कोई विचार सरकार कर रही है?
माननीय सदस्य भाषण मत दें, आप सवाल पूछें।
Danish Ali के सवाल का जवाब देते हुए कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि हमने पंद्रह सौ कानून समाप्त किए, इंफ्रास्ट्रक्चर सुधारा, टेक्नोलॉजी सुधारी, पुराने केस जल्दी और प्राथमिकता से निपटाए जाए ये देखा, और इस बात को भी हम स्वीकार करते हैं। और सुनिए उन्होंने आगे क्या कहा।
मैं माननीय सदस्य की चिंता को समझता हूं ये संविधान का भी दायित्व है और हमारी सरकार का कमिटमेंट भी है कि न्याय न्याय त्वरित होना चाहिए। थोड़ा गला बजा हुआ है, क्षमा करेंगे। मैं एक बात सदन को बहुत ही विनम्रता से बताना चाहता हूं। जस्टिस डिलीवरी काम जजेस का है, सरकार का काम है इंफ्रास्ट्रक्चर देना। यही न्यायपालिका की आजादी का मूल आधार है। और एक जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जो तिरानवे से चल रहा है, हमारा कमिटमेंट का एक संकेत इस सदन को मैं बताना चाहता हूं कि अब तक जो पैसे दिए गए उसका पचास परसेंट पिछले पांच साल में नरेंद्र मोदी की सरकार ने दिया है हम लोगों ने इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। और आपके प्रदेश में माननीय सदस्य जी दो हजार दो सौ अठहत्तर कोर्ट हाउस बने हैं और एक हजार नौ सौ सैंतीस रेजिडेंशियल यूनिट्स बने हैं।
यहां आपको बता दें कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उच्च न्यायालय की पीठ की मांग समय समय पर जोर पकड़ती रहती है। इसके लिए हाईकोर्ट बेंच मिशन भी बना हुआ है, जिसने साल की शुरुआत में इसे लेकर जनसंपर्क अभियान भी चलाया था। कुछ दिन पहले मेरठ दौरे पर पहुंचे यूपी बार काउंसिल के चेयरमैन हरिशंकर सिंह ने कहा था कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हाईकोर्ट बेंच हर हाल में बनेगी। यदि केंद्र और राज्य सरकार ने इस पर ध्यान नहीं दिया तो बड़ा आंदोलन होगा। ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak.